दोस्तों, आज के वीडियो में मैं आप लोगों के साथ में एक ऐसी स्पेशल चीज़ को शेयर करूँगी पौधों के लिए, जिसके के इस्तेमाल से आपके बगीचे में पौधों पर फल और फूल आने लगेंगे। क्योंकि कभी-कभी ऐसा होता है कि बगीचे के किसी पौधे पर अचानक से ग्रोथ रुक जाती है, साथ में उस पर फल या फूल जिसका पौधा होता है उसकी संख्या भी काफ़ी घटने लगती है और पौधा धीरे-धीरे कमज़ोर सा नज़र आने लगता है। खासकर ऐसी समस्या तब आती है जब वो पौधा गमले में लगा हुआ हो। तो हम क्या करते हैं कि उस पौधे को तुरंत तरह-तरह की fertilizer देना शुरू कर देते हैं, लेकिन फिर भी पौधे की ग्रोथ ना सही होती है और ना पौधे पर कलियाँ बनती हैं। तो सभी प्रकार के पौधों को अच्छी तरीके से दोस्तों बढ़ने के लिए दो तरीके के पोषक तत्वों की ज़रूरत पड़ती है। पहला होता है मैक्रो और दूसरा होता है माइक्रो। इन दोनों के बिना अगर बैलेंस इनका सही नहीं होता है तो पौधे की ग्रोथ भी रुक जाती है और उस पर फल फूल भी नहीं आते हैं। तो दोस्तों, सभी प्रकार के पेड़ पौधों को बढ़ने के लिए npk fertilizer की ज़रूरत पड़ती है, यानी कि नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटेशियम की। लेकिन पौधों की अच्छी ग्रोथ के लिए और पौधों पर फल फूल लाने के लिए माइक्रो न्यूट्रिएंट्स काफ़ी ज़रूरी होते हैं। और ये माइक्रो न्यूट्रिएंट्स होते हैं iron, manganese, copper, zinc, boron, iodine और कोबाल्ट। अगर इसमें से किसी चीज़ की पौधे में कमी रह जाती है तो उस पौधे पर पूरी तरीके से फ्लावरिंग नहीं होती है, या फिर अगर फ्रूट वाला पौधा है तो पूरी तरीके से उस पर फ्रूट नहीं आते हैं। तो पौधे की अच्छी ग्रोथ के लिए इन दोनों चीज़ों का बैलेंस होना काफ़ी ज़रूरी होता है। तो इन दोनों चीज़ों की कमी को आज इस वीडियो में जो मैं बताने जा रही हूँ ये स्पेशल चीज़ पूरी करेगी। तो ये क्या चीज़ है, इसको किस तरीके से पौधों पर इस्तेमाल करना है, कितने समय के अंतर पर करना है, तो चलिए वीडियो में आगे देखते हैं। दोस्तों, मेरे यूट्यूब चैनल पर आप सभी लोगों का हार्दिक स्वागत है। तो दोस्तों, ये सरसों के दाने हैं जिसे कि मस्टर्ड सीड्स के नाम से जाना जाता है और ये दो तरीके के पाए जाते हैं, एक काले रंग में आते हैं, दूसरे पीले रंग के होते हैं। और दोनों ही तरीके के दानों से मस्टर्ड केक पाउडर यानी कि सरसों की खली तैयार की जाती है और बगीचे में इसका काफ़ी इस्तेमाल किया जाता है। लेकिन आज मैं इन दानों का आपको बगीचे में इस्तेमाल किस तरीके से किया जाता है ये बताऊंगी, क्योंकि ये सरसों के खली से 10 गुना ज़्यादा पावरफुल दाने होते हैं, क्योंकि उसमें तेल निकालने के बाद में जो नीचे का रॉ मटेरियल बचता है वो होता है, तो उसमें पोषक तत्वों की काफ़ी कमी हो जाती है। लेकिन इन दानों में पोषक तत्व काफ़ी मात्रा में है और इनमें माइक्रो और मैक्रो दोनों ही तरीके के न्यूट्रिएंट्स एक साथ पाए जाते हैं। और जब बगीचे में इसका इस्तेमाल किया जाता है तो पौधे पर बहुत अधिक मात्रा में फल और फूल आने शुरू हो जाते हैं।
तो दोस्तों, अगर बगीचे में इसको इस्तेमाल करने के लिए इन दानों का यूज़ देखा जाए तो इसमें npk की जो परसेंटेज है उसमें नाइट्रोजन सात परसेंट है और फास्फोरस इसमें तीन परसेंट है। इसी तरीके से इसमें पोटेशियम डेढ़ परसेंट है और जो सोडियम है इसमें वो पैंतालीस से सैंतालीस परसेंट के बीच में पाया जाता है। साथ में प्रोटीन इसमें आठ परसेंट है और कैल्शियम की परसेंटेज इसमें दस है। इसके साथ साथ इसमें मैग्नीशियम, आयरन, जिंक, कॉपर जैसे भी एलिमेंट्स मौजूद हैं। तो चलिए दोस्तों, देखते हैं कि अब इन दानों का पौधों पर किस तरीके से इस्तेमाल करना है। तो लगभग दस पौधों पर इस्तेमाल करने के लिए दो चम्मच सरसों के दानों को आप ले लें और मिक्सी जार में इन दानों को डालकर ऊपर से आधा गिलास पानी डालकर एक अच्छी तरीके से महीन सा पेस्ट तैयार कर लें। और पेस्ट बनने के बाद में वो कुछ इस तरीके से आपको नज़र आएगा। अब इस पेस्ट को डायरेक्ट पौधों पर इस्तेमाल नहीं करना है, उसके लिए पहले इसको किसी छन्नी या कपड़े की मदद से छान लेते हैं और छानने के बाद में इसमें लगभग हम दो लीटर पानी मिला देते हैं और अब एक पतला सा सलूशन तैयार कर लेते हैं। और तैयार करने के बाद में आपके जिस भी पौधे पर फूल नहीं आ रहे हैं या फल नहीं आ रहे हैं, उसमें लगभग अगर 10 इंच का आपका गमला है तो ये 300 से 400 एम एल के बीच में मिट्टी की गुड़ाई कर पानी डाल दें। और हर 15 दिन के अंतर पर एक बार इस fertilizer का अगर आप इस्तेमाल करते हैं तो आप देखेंगे कि अगर आपके पौधे पर जो भी फूल आ रहे हैं वो फूल गिरना बंद हो जाएंगे, साथ में फ्लावरिंग और फ्रूटिंग भी पौधों पर स्टार्ट हो जाएगी। दोस्तों, इस बचे हुए पेस्ट को फेंकना नहीं है, इससे आप पानी डालकर फिर इसको आप fertilizer के रूप में दो दिन के लिए रख दें तो ये तैयार हो जाएगी। या फिर इसको पेस्ट को आप धूप में सुखा लें और फिर वर्मी कंपोस्ट खाद में मिलाकर जिस भी पौधे में आप देना चाहते हैं उस पौधे में आप दे दें। तो इस तरीके से अगर आप इन सरसों के दानों का इस्तेमाल अपने बगीचे में करते हैं fertilizer के रूप में तो आपको सरसों की खली को डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। दूसरी चीज़ आप देखेंगे कि जो सरसों की खली आपको रिजल्ट दे रही थी उससे दस गुना बढ़ के ये सरसों के दाने आपको पौधे पर रिजल्ट देंगे।